ध्यान रखने योगे जरूरी बाते अपना समय निकाल कर जरूर देखे शुवा खाले पिट शौक का पानी पीने से वजन तेजी से कम होता है इसका अशर आपको 10-15 दिनों के अंदर ही दिखने लगेगा खाने की दोरान जादा पानी पीने से नाकों कमजूर हो जाते हैं बदनुवा दाग धब्बे वगेरा खतम करने के लिए करेली के छिलकों को पीश कर उसमें दो चमच टमाटर का रश डाल कर धब्बों पर लगाने से दाग धब्बे दूर हो जाएंगे शाम को प्याज का सेबन करने से बावा सिर जैसी बिमारी हो शकती है जम्हाई लेते बक कभी अंग्राई मत लेना बढ़ना जुवान को कुछ तिर के लिए लकबा हो सकता है नमबर छे एक छोटा सा टुकरा अनार के छिलकों को चवाने से पुराने से पुरानी खाशी और इलरजी दूर हो जाती है नमबर शात्र अंगूर खाने के बाद उपर से पानी हरगिज न पिये इससे हैजा हो सकता है नमबर आट कच्ची गाजर खाने से खून गाढ़ा नहीं होता है नमबर नॉम पालक खाकर सो जाने से निंद ठीक तरीके से नहीं आती है नमबर दस ठंडा पाने पीने के बाद चाय बिलकुल न पिये नमबर इगारा अगर आप चोहों से तंग आ गया है तो चूहे की बिल के पास खाली अंडे का खोल रख दे चूहें भाग जाएंगे नमबर बारम अगर पेट बहुत जादा बढ़ गया है तो लक्षुन के रस से पेट की मालिश करे इससे बढ़ता हुआ पेट कम हो जाएगा नमबर तेरह डिप्रेशन की बिमारी हो तो पुदिने की खुसबूश उंगे लाव होगा नमबर चौदर बासी मूसेब खाने से कप्च खत्म होती है नमबर पंदरह बदाम का तेल बालों को पोशन देता है बदाम के तेल से बालों की अच्छी तरह से मशाज करे कुछी दिनों में शपेद बाल काले हो जाएंगे नमबर शोल प्याज के रश को नार्यल के तेल में मिलाकर बालों को धोने से एक घंटा पहले लगाना चाहिए ऐसा करने से बालों का ज़र्ना बंद हो जाता है और बाल घने लंबे और मुलाइम हो जाते हैं चेहरे पर रात को रोजाना कच्चा दुल से मालिश करने से इश्किन में निखार आ जाता है गर्वा अविस्था के दोरान महलाओं का पाचन तत्र इम्मुनीटी सिस्टम संबेदन शीन हो जाता है बैगन में मुझूद कुछ रशायन और हर्मोन गर्वती महलाओं के लिए नुक्षान दे हो सकता है इसलिए गर्वती महलाओं को शला दे जाती है कि वह बैगन से दूर रहे खास करके गर्मियों के मौशं में नंबर उनेज चेहरे पर निच्रल गुलाबी निखार के लिए दो चमच गुलाब के फूल के पाउडर में एक चमच एलो वेरा जेल और एक छोटा चमच कच्चा दोर मिला कर फेस मास्क का पेश तयार कर ले और इसे चेहरे पर लगाए फिर ताजा पाने से साफ करे नियमित इसके सेवन से आपका चेहरा दमक उठेगा नंबर बेस चने की दाल के पाने से चेहरे को दोने से चेहरे का रंग साफ हो जाते हैं नंबर इकेज एदी आपको किसे भी कारण से निंद नहीं आ रहे है तो रात को भोजन के बाद शोने के आधा घंटा पहले हल्दी वाला दूद पी ले इससे आपको निंद अच्छी आ जाएगी टिप्स नंबर बाइस एदी आपके हाथ और पैल कापते हैं तो रात में खाने के बाद दो लॉंग चबा कर गरम पानी या दूद पी ले इससे आपको लाब होगा नंबर तईस अगर आपको जुकाम है तो कपूर को रुमाल में रखकर रुमाल को शुमना चाहिए इससे जुकाम में अराम मिलता है नंबर चौबिस अगर आप अपना वजन कम करना चाहते हैं तो हरे केले का शेवन करें केला फाइबर से भरफूर होता है जो भूब को कंट्रोल करता है और बोडी को एनरजी देता है इसमें कैलोरी की मात्रा कम होती है जो वजन को कंट्रोल करने में हमारे शाहिक होता है नंबर पचेज सीने में दर्द की दिक्कत रहती है तो अजमाईं की धूनी लेने से दर्द में अराम मिल जाता है नमबर चपिस जिस घर में निम्बू का पौधा होता है वहां मच्छर कम आते हैं नमबर शताइस किसमिस के शेवन करने से चेहरे पर चमक आती है और शाथी सरीर में खून की कमे भी नहीं होती है नमबर अठाइस हल्दे के पाने को नियमित रूप से पीने शे आप अपनी बढ़ती हुई उम्र को रोक सकते हैं इसमें मौजूद गुन फ्री रेडिकल से लड़ने में शहायदा करते हैं जिसकी ओजासे सरीर पर उम्र का शर धीरे धीरे पड़ता है नमबर अठाइस नारियल के तेल में निम्बू का रश मिला कर लगाने से बाल जल्दी बढ़ते हैं नमबर तीज बदलते मौशा में सर्दी खासी के चपेट में आने की सबसे ज़्यादा शंभावना बच्चों को होती है एक गिलाश, गरम पानी, निम्बू की कुछ बुन दे, एक चमर शहद और एक चुटकी दाल चिनी दे इससे फॉरण अराम मिल जाएगा नमबर अकतेज स्वास्त रहने के लिए प्रयाप्त निंद लेना बहुत ही आफशिक है नमबर पत्तीज सुवा का नास्ता पीट भड़कर करे दोपर का खाना शुवा के खाने से हलका करे और रात का खाना भूके रख कर करे नमबर तैटीज अगर कीचेन के टाइल्स पर किसी तरह के दाग धब्बे हैं तो दाग धब्ब को पहले सिर्के से पोच्छ कर उसके बाद गरम पाने में शावुन मिला कर साफ करे नमबर चौतेज जो महिलाए पेट के बलशोती है उनके कंधे और गर्दन के मांस पेशियों में खिचाव आने लगते हैं और पेट के बलशोने के कारण कंधों के जोइंट्स पर भी दवा पड़ता है जिससे मेलाओ के कंधे और गर्दन में दर्द होने लगते हैं जिन्हें जोरों में दर्द रहता है उन्हें पीट के बल नहीं सोना चाहिए बलर्ड प्रेशर को कंट्रोल करना है तो केले खाया करे घर के मुखे द्वार पर आम के पत्ते लटकाने से परिवार को बुरी नजर नहीं लगती है शाथी घर में नकरात्म कुर्जा का बाश नहीं होता है नमबर 37 कपड़े को खारे पानी से धोए कपड़े चमक उठेंगे नमबर 38 दातों मेदी शुराख हो गए है तो कपूर को महिन पिसकर दातों पर उमली से लगाए और उसे मले दातों को भली परकार शाफ कर ले फिर सुराखों के नीचे कपूर को कुछ समय तक दवा कर रखे इससे दात का दर्द निश्चित रुप से समाप्त हो जाता है नमबर 49 प्याज काटने के बाद अक्षर इसकी गंद हाथों में रह जाती है इससे छुटकारा पाने के लिए हाथों में थोड़ा बेकिंग सोडा लगा ले और रगर कर वाश कर ले नमबर 40 दिमाग तेज करने के लिए दही खाए दही में एमिनो एशिड होता है जिससे तनाग दूर होता है और दिमाग की चमता बढ़ जाती है नमबर 41 अजमाइन के तेल से मालिष करने से जोरों के दर्द में अराम मिलता है नमबर 42 जीरों को बारीक पीश ले इस चुन को तीन-तीन ग्राम गरम पानी के साथ दिन में दो बार्शेवन करने से पेट के दर्द तथा बदन दर्द से छुटकारा मिलता है नमबर 43 सुखे तेजपत्या को बारीक पीश कर इस चुन से हर तिसरे दिन एक बार मंजन करने से दात मुतियों की तरख चमकने लगते हैं नमबर 44 होटो पर छाले होना इन हाइजेनेशन विटामिन सी और विटामिन टूल की कमी तथा जश्ट इन्फेक्शन से हो सकते हैं नमबर 45 आवला चुन 10 गराम एक चमस सहथ में मिलाकर शुवख खाली पेट चाटने से थारर जैसी गंभीर विमारी से भी एक से दो महीने में खत्म हो जाते हैं नमबर 46 परती दिन अशनान से पुर पैरों के अंग्ठों में सुध सर्शों का तिल मलें ऐसा करने से नित्र जोती बढ़ जाती है नमबर 47 चीकू में लो तत्व काफी मात्रा में होता है अतर चीकू खाने से खुन की कमी दूर हो जाती है नमबर 48 जिनने बार बार उल्टी आ रही है उन्हें बर्ख चुसना चाहिए इससे उल्टी होना बंद हो जाता है हैजे की उल्टीों में भी यह पर्योग लाबदायक होता है दोस्तों मेरी टिप्स यहां पे खत्म होई जोस्तों में होती है जल जहागा होता है झाल झाल